नमस्कार, आप Exam Tour देख रहे हैं। ये सभी के लिए महत्वपूर्ण नोटिस है। जो भी BPSC TRE 3 वाले एग्जाम दिए हैं वह इस नोटिस को मिस न करें। यदि आप मिस करते हैं तो आप समझिए अपने आप से खिलवाड़ कर रहे हैं, अपने जॉब से खिलवाड़ कर रहे हैं। ये सामान्य प्रशासन विभाग बिहार सरकार पटना के द्वारा नोटिस है और दो दो नोटिस मेरे पास है, ध्यानपूर्वक देखिएगा। आखिरकार ये नोटिस क्यों जारी किया गया इस पर भी समझ लेंगे। थोड़ा सा वीडियो बड़ा हो सकता है तो आपके लाइफ से बढ़ के नहीं है, पांच दस मिनट जरूर इस पर आप दे दीजिएगा, क्योंकि ये नोटिस पहली बार आपको देखने को मिलेगा और ये नोटिस बहुत महत्वपूर्ण है। एक एक बिंदु पर क्या-क्या है सभी कुछ जानेंगे। जो बाहर की महिलाएं हैं बिहार में जिनकी शादी हुई है वो भी इस वीडियो को ध्यानपूर्वक देखेंगी। जो बाहर की महिलाएं हैं या बाहर के जो कैटेगरी वाले हैं या अन्य राज्य से आते हैं वो भी इस वीडियो को ध्यान से सुनेंगे, समझेंगे आखिरकार आप गलती जो कर रहे हैं वह गलती न करें। जो आपको छूट मिला है उसी का लाभ उठाएं। छूट कहने का अर्थ हुआ कि ओपन जो है जनरल का जो सीट है उसी पर आप फाइट कर सकते हैं। देखिए ये नोटिस जारी करने का नौगत क्यों आई, ग्यारह यहां पे पॉइंट दिया गया है और यहां पे फिर अलग से पॉइंट दिया गया है, दोनों को ध्यान से समझेंगे। सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना, आवश्यक सूचना, आरक्षण विषयक कुछ महत्वपूर्ण तथ्य आरक्षण को लेकर दिया गया है कि आखिरकार आरक्षण का लाभ कौन लेंगे, इसके बारे में जानने का प्रयास करें। व्यक्ति विशेष की जाति का निर्धारण उसके पिता की जाति के आधार पर होती है, यानी जो भी व्यक्ति का जाति का निर्धारण होगा उसके पिता के जाति के आधार पर होगा। यहां पे देखिए पति की जाति के आधार पर नहीं, यानी बाहर से जो महिलाएं बिहार में शादी की हैं उनका जाति का निर्धारण होगा अपने पिता के आधार पर, न कि अपने पति के आधार पर या अन्य किसी के आधार पर। पति के आधार पर आपका आवास हो सकता है लेकिन जाति का निर्धारण नहीं हो सकता है। पति के आधार पर इनकम हो सकता है, सब कुछ यहां क्लियर हो जाएगा। पहले मैं क्यों बोलूं, जाति प्रमाण पत्र की वैधता हमेशा बनी रहती है। यदि आप जाति प्रमाण पत्र आज बनवाएं तो इसकी वैधता बिहार सरकार के द्वारा हमेशा बनी रहती है, किसी प्रकार का कोई दिक्कत नहीं होता है। आगे आइए, अस्थायी आवास प्रमाण पत्र की वैधता हमेशा बनी रहती है, जबकि अस्थायी आवास प्रमाण पत्र की वैधता निर्गत तिथि से एक वर्ष। यदि आप बिहार के निवासी हैं, आप आवासीय बनवाए हैं तो इसकी वैधता हमेशा के लिए बनी रहती है, लेकिन आप अन्य राज्य के हैं, यदि यहाँ पे अस्थायी आवासीय बनवाए हैं, अस्थायी आवासीय आप बनवा रहे हैं तो उसकी वैधता एक साल के लिए होती है मात्र। अब देखा जाता है, जैसे मैं आपको बता दूं, मैं बिहार से ही हूं लेकिन अन्य जिला से हूं, मैं दूसरे जिला के लिए एक बार अस्थायी प्रमाण पत्र बनवाया था, मुझे जरूरी था, तो मात्र उसके लिए इतना जांच परख किया गया, लेकिन वहीं कैसे बन जा रहा है, अन्य राज्य के बच्चे यहाँ के आवासीय कैसे बनवा ले रहे हैं, क्योंकि वो तो पैसा दे रहे होंगे, मैंने तो, मुझे तो कुछ पैसा नहीं दिया। तो आप जब यदि बिना पैसा का कहीं जाइएगा तो आपका काम सब कुछ नियम से होगा, लेकिन यही अधिकारी लोग जब पैसा ले लेते हैं तो फर्जी डॉक्यूमेंट्स बना देते हैं। तो इसलिए सरकार जो ये नोटिस जारी की, एक और नोटिस जारी करना चाहिए कि जो अधिकारी ऐसे पकड़े जाएंगे उन पर कानूनी कार्रवाई किया जाएगा। चलिए आगे आते हैं।
आय प्रमाण पत्र की मान्यता निर्गत तिथि से एक वर्ष के लिए होती होती है। यदि आपका आय का बनता है, आय प्रमाण पत्र बनवाते हैं तो जिस दिन आपका निर्गत तिथि हुआ उससे एक वर्ष के लिए मात्र होगा, यानी एक वित्तीय वर्ष के लिए होगा। आगे आइए पांचवा, सत्यापन के पश्चात अभ्यर्थी को मूल प्रमाण पत्र अवश्य लौटा दिए जाएंगे। आगे आइए छह नंबर में, क्रीमी लेयर में नहीं आने संबंधित बृहद प्रमाण पत्र अभ्यर्थी अंडर अंडरटेकिंग प्राप्त कर पुराने क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र के आधार पर नया क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र निर्गत किया जा सकता है। पुराने को देखते हुए अंडर टेकिंग करते हुए नया बनाया जा सकता है, ये क्रीमी लेयर वाले विद्यार्थी के लिए है। आ, के, आने वाले संबंध। आगे देखिए, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र बार बार बनवाने की आवश्यकता नहीं है। राज्याधीन सेवाओं हेतु पुराने प्रमाण पत्र के साथ अंडरटेकिंग देकर आवेदन दिया जा सकता है। आप क्रीमी लेयर बनवा रहे हैं, यदि आप उस आ, सब कुछ फुलफिल कर रहे हैं, आपका आप ऊपर नहीं आए हैं, तो आप उसको अंडरटेकिंग करके बनवा सकते हैं, या विद्यार्थी की सहूलियत होती है वो नए ही बनवा लेते हैं ताकि बाद में आयोग कुछ ना कहे। आगे आइए, राज्याधीन सेवाओं में राज्य के मूल निवासी को ही आरक्षण दे होगा। इस बिंदु को सभी लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे। जो यहां पे बिंदु दिया गया है आठ नंबर में, ये क्या लिखा गया है, साफ तौर पर लिखा गया है, जैसे बीपीएससी टीआरयू वन हो, बीपीएससी टीआरई टू हो, बीपीएससी टीआरई थ्री हो, या बीएसएससी सीजीएल हो, या बीएसएससी इंटर लेवल हो, या बिहार पुलिस हो, या बिहार दरोगा हो, या बिहार का कोई भी एग्जाम हो, इसमें आप देखिए राज्याधीन सेवाओं में राज्य के मूल निवासी को ही आरक्षण मिलेगा, बाकी किसी को आरक्षण नहीं मिलेगा। बाकी महिला को यदि छूट मिल रहा है तो बिहार की महिला को मिलेगा। जो हमसे फोन करके थेसिस करते हैं, जो हमसे फोन करके तुलना लगते हैं करने, वह इस बिंदु को देखेंगे। मेरा नोटिस नहीं है, सामान्य प्रशासन विभाग का नोटिस है कि राज्य के कोई भी, ये देखिए राज्य के आरक्षण का लाभ, राज्य के सेवाओं में आरक्षण का राज्य के, राज्य के मूल निवासी को मिलेगा। मूल निवासी वो दिव्यांग हो सकते हैं, दिव्यांग को, सभी दिव्यांग को नहीं मिलेगा, इस बात को आप समझिए। सभी महिला को नहीं मिलेगा, इस बात को आप समझिए। सभी एससी एसटी को नहीं मिलेगा, जो बिहार के हैं, जो बिहार की महिला है, जो बिहार के मूल निवासी हैं, उनको मिलेगा। साफ यहां पे लिखा गया है और इसका गलत पालन किया गया है, इस बात को आप समझिए। आगे आइए, दिव्यांगजनों को सरकारी सेवाओं में नियुक्ति में चार प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण देना है। दिव्यांग विद्यार्थी को चार प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण देना है। यहां पे आइए दस नंबर में, स्वतंत्रता सेनानी के पोता पोती नाती नतनी को सरकारी सेवाओं में नियुक्ति में दो प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण देना है। आगे आइए, महिलाओं को सरकारी सेवा में नियुक्ति में 35 प्रतिशत क्षैतिज आरक्षण देना है। यह सामान्य प्रशासन विभाग का ग्यारह तरह का बताया गया है जो जिसमें आप अपने आप को कैसे देखते हैं इस बात को ढाल लेंगे। जो बिहार के बच्चे हैं इस बात को जरूर ध्यान देंगे, जो अन्य राज्य के बच्चे हैं, जो बिहार के बच्चे हैं, दोनों आठ नंबर कॉलम को, कि बिहार में उसी को लाभ मिलेगा आरक्षण का जो यहाँ के मूल निवासी हैं। कई सारे लोग मेरे हमको कॉल करके ये समझाने लगते हैं कि आपको कम ज्ञान है, हम ऐसे किए, ये नोटिस देख लीजिए, इससे ज्ञान मालूम चल जाएगा। मैं जब भी कोई चीज किसी को बताता हूं जो मुझे कॉल करते हैं कहीं के हों, उनको मैं यही जानकारी सटीक देता हूं। बहुत सारे यूट्यूब पर वीडियो बनाने वाले लोगों के पास जानकारी नहीं होता है, वह केवल वीडियो मात्र बनाते हैं। मैं नोटिस को बारंबार पढ़ता हूं, नोटिस को बार बार देखता हूं ताकि किसी के साथ अन्याय ना हो सके, इसके लिए मैं प्रयास करता हूं। मुझे आप ये ना समझे कि मैं आ, कुछ भी बता देता हूं एक एक बिंदु पर। अब यहां पे आइए, सामान्य प्रशासन विभाग क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र के संदर्भ में आवश्यक सूचना। थोड़ा सा ध्यान देंगे, वीडियो तो बड़ा होगा लेकिन आपके लिए हितकारी है। यदि आप अपने लिए 10 से 15 मिनट नहीं निकाल सकते हैं तो आप भविष्य में क्या करिएगा और क्या दूसरे के लिए रील देख सकते हैं, दूसरे के लिए कुछ कर सकते हैं, अपने लिए क्या कीजिए। क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र यानी प्रमाण पत्र नॉन क्रीमी लेयर सर्टिफिकेट, देखिएगा रहित का मतलब नॉन, जाति आय एवं स्थानीय निवास प्रमाण पत्र पर आधारित होता है। वैसे विद्यार्थी जो यदि लाभ लेना चाहते हैं आरक्षण का तो उनका जाति आय निवास बिहार का है तो वह लाभ ले सकते हैं। क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र के निर्गत के क्रम में पहले जाति आवास एवं आय प्रमाण पत्र निर्गत करने की अनिवार्यता नहीं है, बल्कि शपथ पत्र के आधार पर सीधे क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र निर्गत किए जा सकते हैं। यदि आपके पास जाति आय निवास नहीं है लेकिन आप शपथ पत्र देते हैं तो भी आपका क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र बन सकता है। यहां पे देखिए अनिवार्यता नहीं बताया गया है, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र बन जाएगा। अगला पॉइंट तीन नंबर में देखिएगा, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र में माता पिता की आय की गणना की जाती है। क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र में जो बाहर की महिलाएं हैं तो उनको मालूम होना चाहिए कि माता पिता का आय का गणना किया जाता है, न कि पति के आय का गणना किया जाता है। यानी वैसे विद्यार्थी जो लाभ उठाएंगे, बिहार में जो शादी किए हैं महिला, उनके लिए माता पिता का आय का गणना किया जाएगा, न कि आपके पति के आय का गणना किया जाएगा। बहुत सारे लोगों का कंफ्यूजन है कि मेरा शादी इस गांव से उस गांव में हो गया तो क्या एक ही ब्लॉक में हुआ या अन्य कहीं कहीं जगह हुआ या बिहार में कहीं भी हुआ, तो आपका जो आपकी जो बीवी है उनके माता पिता के नाम से सब कुछ बनेगा। माता पिता के नाम से जाति का निर्धारण होता है। यहां पे पहले ही मैं बता दिया हूं, क्रीमी रहित प्रमाण पत्र के लिए माता पिता का आय का गणना होगा, न कि पति का आय का गणना होगा। आय की गणना में कृषि भूमि एवं वेतन से होने वाले आय को नहीं जोड़ा जाता है। इस बात को आप लोग बहुत सारे लोग कंफ्यूजन में रहते हैं। आय का जब गणना होता है तो वेतन और कृषि जो भूमि से आता है उसको नहीं लिया जाता है। आगे आइए, अगला पांचवा नंबर पॉइंट है, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र बार बार बनवाने की आवश्यकता नहीं है, बल्कि पूर्व निर्गत क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र के साथ आज भी क्रीमी लेयर में नहीं आने से संबंधित शपथ पत्र आवेदन देकर आवेदिका अपना जांच करवा सकता है, बढ़वा सकता है। देखिए, क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र में अगर आप आते हैं तो आप अगर आगे नहीं बढ़े हैं, यानी कि आपका आय नहीं बढ़ा है, तो आप उसके लिए एक शपथ पत्र देकर भी क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। चलिए आगे आते हैं। अगला पॉइंट क्या है, विवाहित अविवाहित महिला पुरुष दोनों। यहां पे विवाहित अविवाहित वह महिला हो या पुरुष हो, दोनों आदमी समझेंगे। विद्यार्थी अच्छा करते हैं कि हमेशा जाति आय निवास सब कुछ बनवा लेते हैं, तब क्रीमी लेयर बनवाते हैं या नॉन क्रीमी लेयर बनवाते हैं या एस सी एस टी बनवाते हैं या ई डब्ल्यू एस बनाते हैं। अच्छी बात है, आपको करना चाहिए, लेकिन इसको समझिए जो सरकार के द्वारा गाइडलाइन दिया गया है। यहां पे देखिएगा, विवाहित अथवा अविवाहित पुरुष या महिला के लिए क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र हेतु जाति आय एवं निवास प्रमाण पत्र पिता के अस्थायी निवास अंचल से निर्गत होगा। यानी कि इस बात को आप समझिए, यदि आपकी बीवी शादी, यदि शादीशुदा कोई महिला है तो वह पति के नाम से कुछ नहीं बनेगा, जबकि पिता के नाम से सब कुछ बनेगा। आवेदन करने से पहले आप इस बात को जान लेंगे। बिहार सरकार का ये नब्ज है, ये बिहार सरकार के सभी कुछ में काम करेगा। यानी बिहार में आप आवेदन करते हैं तो ये बिहार के लिए इतना जानकारी आपके पास होना चाहिए। प्रमाण पत्र पिता के अस्थायी निवास अंचल से निर्गत होगा। इसी प्रकार सीधे क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र भी पिता के अस्थायी आवास से अंचल से निर्गत होगा। यानी जाति आय निवास सब कुछ पिता के नाम से बनेगा, कोई किन्हीं को दिक्कत नहीं है। अगला ये सात नंबर में क्या कह रहा है, सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना के परिपत्र संख्या पंद्रह सात, पंद्रह हजार सात सौ साठ, दिनांक दो नौ दो हजार बीस की कंडिका तीन के आलोक में विवाहित महिला का वर्तमान में अपने पति के साथ रहने की स्थिति में क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र से, यहां पे देखिएगा, विवाहित महिला ध्यान देंगी, जो बाहर की महिलाएं हैं और बिहार में यदि आपका शादी हुआ है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना के परिपत्र संख्या पंद्रह हजार सात सौ साठ दिनांक दो नौ दो हजार बाईस के कंडिका तीन में के आलोक में विवाहित महिला का वर्तमान में अपने पति के साथ रहने की स्थिति में क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र से इतर उद्देश्य के लिए पति के आवास के आधार पर वह आवास प्रमाण पत्र निर्गत किया जा सकता है, परंतु यह उस विवाहित महिला के लिए किसी भी आरक्षण का लाभ आधार नहीं होगा। आप अपने पति के नाम से बनवा सकती हैं, आवासीय बनवा सकती हैं, लेकिन जब आप केवल आवासीय बनवाइएगा तो आप बिहार के निवासी माने जाइएगा, न कि आपको किसी प्रकार का कोई आरक्षण का लाभ मिलेगा।
यानी यदि आप पति के नाम से आवासीय बनवा रही हैं, आप अन्य राज्य की हैं, बिहार में शादी की हैं, तो आपको अस्थायी निवासी माना जाएगा, लेकिन आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। आप एससी में नहीं काउंट होइएगा, आप एसटी में नहीं काउंट होइएगा, आप ईबीसी में नहीं काउंट होइएगा, आप ईबीसी बीसी में नहीं काउंट होइएगा, आप ईडब्ल्यूएस में नहीं काउंट होइएगा, आप जनरल में काउंट होइएगा, लेकिन बिहार के जनरल में काउंट होइएगा। इस बात को समझिए, यानी बिहार के निवासी में आप गिने जाइएगा। ये पति के नाम से यदि आप बनवाते हैं तब ये नियम है, लेकिन इस नियम को क्या ध्यान रखा गया BPSC TRE बहाली में? इसको यदि ऐसा देखा जाता तो लगभग बहुत सारे लोग बाहर हो जाते। आज के भी आप वीडियो में देखे होइएगा। आगे आइए, यहां पे आइए, चूंकि आरक्षण की सुविधा बिहार के मूल निवासी को ही देना है, अतः इसका निर्धारण अभ्यर्थी विवाहित महिला, विवाहित महिला सहित के पिता के मूल निवास के आधार पर किया जाएगा। अब देखिए, आखिरकार बहुत सारे लोग मेरे से कमेंट करते हैं कि सर हम 10 साल से शादी किए हैं फिर भी हमको बिहार का केवल निवासी माना जाता है, वोट यहां देते हैं पर यहां नहीं। लेकिन यहां है क्या कि आरक्षण का कोई लाभ बिहार के मूल निवासी, अब तो मूल निवासी नहीं है, मूल निवासी को दिया जाता है, और मूल निवासी को तब दिया जाता है जबकि उनके पिता के आधार पर, यानी कोई भी आरक्षण का लाभ वह अपने पिता के आधार पर लेंगे। बहुत सारे लोग इसका गलत फायदा उठा रहे थे। क्या कर रहे थे, कुछ लोग शादी कर ले रहे थे दूसरे कास्ट में और लाभ उठा रहे थे, इसलिए यह सब नियम बनाया गया ताकि ऐसा लाभ कोई न उठा सके। शादी नहीं भी किए, इसी तरीका से उनको पति मान लिए, बना लिए, फिर उनको छोड़ छाड़ दिए, ये सब चलता था। तो इस सब को रोकने के लिए, इन सारे चीज को हटाने के लिए यह व्यवस्था किया गया कि आप जिस कैटेगरी में आते हैं, यदि आप जनरल में आते हैं तो भले ही शादी एससी से कर लें तो आपको एससी का लाभ नहीं मिलेगा, आपके पिता जिस कैटेगरी से हैं उससे लाभ मिलेगा। आप यदि एससी से आते हैं, आप यदि आप लव मैरिज या कोई मैरिज यदि जनरल से करते हैं तो आपके पिता जिस कैटेगरी से आते हैं उस कैटेगरी का आपका लाभ मिलेगा, लेकिन बिहार का निवासी होना चाहिए। इन सारे चीज को लेकर यह कानून बनाया गया था। चलिए आगे आइए, आगे आइए, अगला देखिएगा, संदर्भ स्रोत कंडिका क के एक में, तीन में एवं चार में सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना के संकल्प संख्या 246 दिनांक 9/6/2004 का है। आगे देखिए ख में कंडिका दो में सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना के परिपत्र संख्या चौदह जीरो ग्यारह दिनांक पच्चीस ग्यारह दो हजार इक्कीस का है। कंडिका आगे देखिए चार में सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना के परिपत्र संख्या छह सौ तिहत्तर दिनांक आठ तीन दो हजार ग्यारह एवं परिपत्र क्या है। आगे देखिए कंडिका सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना के परिपत्र संख्या तीस पच्चीस दिनांक ग्यारह नौ सात दो हजार सात का परिपत्र है। आगे देखिए कंडिका सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना के परिपत्र संख्या पंद्रह हजार सात सौ साठ दिनांक दो नौ दो हजार बाईस का है। कंडिका सामान्य प्रशासन विभाग बिहार पटना के परिपत्र संख्या सत्तर दिनांक ग्यारह छह उन्नीस सौ छियानवे एवं बिहार अधिनियम पंद्रह दो हज़ार तीन का है। इस बात को आप समझिए। यहाँ पे साफ तौर पर लिखा गया है ताजुद्दीन अंसारी बिहार सरकार के अवर सचिव के द्वारा ये दिया गया है। यहाँ पे ध्यानपूर्वक देखिएगा, यदि भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायत हो तो आप इतना पर कर सकते हैं। यदि भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायत हो तो आप इस नंबर पर कर सकते हैं। आपको लगे कि आपके आरक्षण के साथ खिलवाड़ हो रहा है, कहीं कोई दिक्कत है, भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायत आप इस नंबर पर कर सकते हैं, zero six one two double two one seven zero four eight पर कॉल कर सकते हैं, भ्रष्टाचार संबंधित कोई शिकायत हो तो। आगे आइए, देखिएगा, मोहम्मद सिराजुद्दीन अंसारी बिहार सरकार के अवर सचिव के द्वारा ये दोनों नोटिस दिया गया है और आप इस।